नमस्कार छात्रों, मैं लेखराज भट्ट GPCSIROHI टेक्नीशियन पद पर कार्यरत हूँ। मैं आप लोगों को सॉफ्टवेयर बनाना सिखाना चाहता हूँ, जो निम्न प्रकार है। सॉफ्टवेयर की ड्राइंग ऐसे है। सॉफ्टवेयर बनाने में निम्न औजारों की ज़रूरत पड़ती है, जो निम्न प्रकार है। सबसे पहले sheet metal sheet, GI sheet का 170 बाई 140 का एक टुकड़ा लेंगे। फिर स्केल, स्क्राइबर, सीजर, 12 नंबर की रिवेट्स, 4 एम एम और 6 एम एम का ड्रिल बिट, मैलेट और सेंटर पंच। ये सॉफ्टवेयर बनाने में निम्न औजार काम में लिए जाते हैं। सबसे पहले सॉफ्टवेयर की मार्किंग करेंगे। एक सौ सत्तर बाई एक सौ चालीस का जो जीआई सीट का टुकड़ा लिया है, उसके अंदर इस इस सिरे से 20 एम एम का मार्किंग करेंगे। फिर 100 एम एम की मार्किंग करेंगे। फिर उसके आगे 20 एम एम की वापस करेंगे और उसके बाद में 30 एम एम की मार्किंग करेंगे। जिसके बाद में लेफ़्ट साइड में फिर 20 एम एम की मार्किंग करेंगे, 110 की फिर मार्किंग करेंगे और फिर 20 की मार्किंग करेंगे। फिर इसमें लाइन स्क्राइबर से लाइन खींचेंगे और जहाँ कोने पे लाइन का क्रॉस बनता है वहाँ से 10 एम एम छोड़कर इस कोने को ऐसे मिलाएंगे। मिलाने के बाद में दूसरे कोने पे भी ऐसे मिलाएंगे और फिर जहाँ जहाँ ये क्रॉस कट रहे हैं वहाँ से सीजर की सहायता से हम यहाँ से कटिंग करेंगे। इससे ऐसे कटिंग करके फिर दूसरे सिरे को भी हम यहाँ से कटिंग करेंगे और उसी तरह तीसरे को और फिर चौथे को। फिर 4 एम एम का ड्रिल लिया है, उससे हम कोने पे सेंटर मार्किंग करेंगे और उस पर होल करेंगे।
और 110 बाई 100 एम mm का जो बीच का स्पेस है उसके ऊपर सेंटर लगाएँगे, कुछ दूरी पर सेंटर लगा के और फिर उस पर फोर एम एम का ड्रिल करेंगे। फिर ये आकृति बन जाएगी। उसके बाद में जो तीस एम एम का जो पीछे की साइड में अपन ने जगह छोड़ी थी उसकी सेंटर मार्किंग करके फोर एम एम और सिक्स एम एम का होल करेंगे और फिर वहाँ से कटिंग करने के बाद में फिर इसको मोड़ेंगे। मोड़, मोड़ते टाइम इसको ध्यान रखेंगे और फिर ये कोना ऐसे मोड़ते रहेंगे। जैसे पहला कोना मोड़ा और रिवेट लगाई। रिवेट इसके कोने पे यहाँ होल किया हुआ है, वो उसमें ऐसे लगेगा और दूसरे कोने पे फिर ऐसे रिवेट लगाएँगे। इस तरह चारों साइड में चार रिवेट लग जाएगी। रिवेट लगने के बाद में इसको हम स्केल की सहायता से चेक करेंगे कि चारों कोने बरोबर है या नहीं। तो इस कोने से इस कोने में चेक करेंगे, दोनों की साइज़ बरोबर आनी चाहिए। इस ढंग से ये हमारी सॉफ्ट ट्रे बनकर तैयार होगी। Thank you, धन्यवाद।